तो आज हम करेंगे एक्सराइज 6.1 का जो बो कोशिन नमबर 2 कोशिन 3 & 4 काफी अच्छे कोशिन है फ़र्स कोशिन जो बो हमने पिछले कल कर लिया था पिछले लेक्चर में कर लिया था तो हमारा जो चैप्ट्र रहब हो है इंटीजर तो थोड़ा सारी कैप करते हैं थोड़ हों मैंने याँ जैसे जो जिरो लिखे घर यांपर जीरू अब आपको हमारा है अगर मैं लिख आगे की तुछ टारफ तो बंन आएगकν पिर त्री प्र आएगगा फिर फोर आएगका फिर फाइब आजाएगा घर ऐसे आगे तक चलता जाएगा तो त्यचलता जाएगा औ लेकिन integer में जब वो minus बाले भी सात में आ जाते हैं, negative number भी सात में आ जाते हैं, negative number means 0 से चोटे, तो 0 से चोटे, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, तो minus 5 ऐसे चलता जाएगा, मतलब कि minus 100 जबो चोटा होगा 0 से, minus 100 जबो बहुत चोटा है 0 से, अगर मैं बात करूँ, minus 100 और minus 50 की, तो minus 100 ज़्यादा चोटा है, minus 50 से, अब आप देख रहे होगे, यहाँ पर बिल्कुल opposite हो गया, अब आपको बताता है कि 100 जो बड़ा होता है 50 से, लेकिन यहाँ पर minus जब असल लग गया, तो minus के ज़्याद जितना बड़ा नंबर है, उतना वह चोटा नंबर हो गया, तो minus 100 च जाओगे, तो नंबर चोटा से, चोटा होता चला जाएगा, तो इस सारे जब इंटीजर होते हैं, लेकिन द्यारा किए, 0 भी इंटीजर है, 0, 1, 2, 3, 0, minus 1, minus 2, देखे, minus infinity तक, infinity मतलब कि जामतर काउंटिंग भी नहीं होती, not divine, ठीक है, तो यहाँ तक आप जासकते हो, ठी भी आपको decimal बाले नंबर मिलते हैं, ठीक है, बो, जोबो, जैसे आपको जोबो पताए कि रेसल नंबर नहीं पढ़ा होगा, अपने साइद, तो पढ़ेंगे, आगे जा करके, लेकिन इसके बीच में भी नंबर है, वैसे 0 और 1 के बीच में, बो इंटीजर नहीं होंगे, उ जोब प्रॉफिट हो जाएगा, अब दा सी लेबल मतलब बिलो सी लेबल, देखें, कुछ इस तरह से सबुती सिंपल से कोशिन किये थे, चलिए, सेक्ट कोशिन करते हैं, सेक्ट कोशिन में लिका है, रिपर्जेंट नंबर एस इंटीजर विद एप्रोप्रियेट साइन, तो यहां पर आपने इसने बोला है कि रिपर्जेंट करी है, नंबर्स में, ठीक है, एस इंटीजर विद एप्रोप्रोपिट साइन, साइन भी यूज करना है आपने, साइन देखें, अब इस जब साइन हो रहा है, साइन की बात है, या तो नेगटिव या तो पोजिटिव ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि इंटीजर में नेगटिव वाले भी आ जाते हैं, और पोजिटिव नमपर भी आते हैं, ठीक है, तो फस्ट है यहां पर, एन एरोप्लेन इस फ्लाइंग एड़ था हाइट 2000 मीटर एब अब अब दा ग्राउंड, इससे मोला ग्राउंड से, जो उब ओड रहा है, ग्राउंड से जो उपर ऊड़ आ है कितना मीटर वपर, 2000 उपर, तो 2000 तो मैंने लिख दिया, 2000 तो मैंने यहां पर लिख लिए है अजर यहां पर 2000 बोला है कि मैं यहां पर 2000 लेकिन यहां पर यहां फे 1000 जांच हटो चली कोई बात नहीं यहां पर 2000 प्र कर दूंगा सभी कर लें यहां पर 2000 कर लें मतलब यह जरो लगा ले तो पॉजटिव साइन इसके लग जाएगा पॉजटिव 2000 मीटर नेक्स देखें बहुत ही सिंपल ऐसे तो सब्मेरीन का मतलब होता है जो पंडू भी होते है जो पानी के अंदर चलती है ठीक है पानी के अंदर चलती है सब्मेरीन इस अभी नीचे चला गया नीचे मतलब माइनस में चला जा जा तो 8000 8000 मीटर बिलो अब 8000 मीटर नीचे होगा यहाँ पर भी वैसे ही है यहाँ पर भी यह अंदर लिका है यह तो कोई लॉभी नहीं वर sono टेग के यह हूँ बाक्टी थर्मृ खдеर सबो लगी यह एक़िता अब डिपोजिट कीए मैं पड़के टाले आ पर चिक Elias जमा गई है जमा किये तो मतलों पॉजिटीव होंगे ना गटेंगे थोड़ी ना वो पैसे तो इसका मतलब है यहां पर पॉजिटीव टू हंडर्ड रूपीज ए ठीक है बिल्कुछ सही नेक्स देखिए डी बिट्रॉल और बिट्रॉल कमतलों निकालना पैसे निकाल लिए निकाल लिए निकाल लिए तो कम होगे कम होगे तो माइनस 700 रूपीज आई होप समझे रहे होंगे काफी इंटरस्टेंग भी है काफी इसी इस भी है इसको अच्छा से यहां पर मैं लिख लेता हूं किसे एक बार टाउसेंट्यृश्टिक मैं इसको क्रॉस करके क्रॉस नह करना था मैंने इसको मैं यहां पर जो वह एक जीरो और लगा देता हूं ऐसे ठीक है तो एक जीरो आप और यहां पर लगा लें ओके और नेक्स देखिए एक्स कोशीन है यहां पर कोशीन नमर त्री रिपरेजेंट था फॉल इंबर और नमबर लाइन तो यह बुराएं कि सेम डिस्टेइस पर बनाएं जैसे वह 1-2 जैसे 1 cm का जबम आप लेक सेंटीमीटर का आप अपने गैप लेशते हो तो ऐसे आप इसको बनाई है फिस ने बॉलक्त थुद प्लस फाईव तो प्लस प्लस फाइव जिरो से heated यहांप यहां पर आपने एक ऐसा बनानां correct Ret scenario तो यह भी बहुत एजी है जैसे आप प्लस 10 भी यहां पे लिख सकते हो तो यहां पर प्लस 5 भी लिख सकते हो प्लस 5 नहीं माइनस 10 तो यहां पर माइनस 10 नहीं जैसे तो माइनस 10 तो माइनस 10 कहा होगा 0 से इस साइड कोगा माइनस 10 या जैसे होगा तो यहाँ पे ऐसे arrow लगाए ठीक है 10 यहाँ पे arrow लगाए जैसे यहाँ पे गयाँ बैसे ही बहुत ही सिंपल है ठीक है तो आप इन सभी question करें देखे question number 4 क्या है question number 4 बढ़ा है कि adjacent figure is a vertical number line तो आप यहाँ पे देखते है एक vertical number line vertical का मतलता है ऐसे उपर से नीचे की और और horizontal का मतलता है ऐसे यह horizontal line है इसको मैं x-axis बोल दिया और इस vertical line को y-axis बोल दिया ठीक है तो यह वो रहा है कि adjacent figure is a vertical number line representing integer तो जब वो integer को जब रिनोट कर रही है रिप्रेजेंट कर रही है observe it and locate the following point इसको observe करिए देखिए इसको अच्छे से फिर जो बताईए कि क्या कि यहाँ पे पूछा गया है देखिए इसने बोला पहले कि if point d is plus 8 then which point is d इसने बोला कि अगर d पर जो प्लस 8 है तो कितने point पर जो minus 8 होगा एक आफ इंटरस्टिंग विची देखिए ए जो बो हमारी number line है तो आपको d दिख रहा होगा अच्छा मैं इसको थोड़ा सा zoom कर लेता हूँ वैसे यहाँ पे जोड़ा number line बढ़ी है और हमारी screen जोड़ी सी जोटी लग रही है अब हो गया पुरा तो इसको मैं इस साइट गुआ देता हूँ अब देखें डी जोबो आपको यहाँ जैसे दिखाए दे रहोगा प्लस 8 इसने बोला आप माइनस 8 कहाँ जैसे होगा तो माइनस 8 देखिए डी 0 से जोबो 8 आगे जोबो प्लस 8 गोगा उपर की साइट जोबो प्लस ले लिए नहीं नीचे की साइट जोबो माइनस 8 लेना है तो कितना 8 का डिस्टेंस होगा 1 2 3 4 5 6 7 8 पर आ रहा है तो f पर होगा माइनस 8 तो बहुत ही जी है माइनस 8 एफ पर होगा फस्ट कांसर हो जाएगा यहां। तो यहां पर देखें जोबो अब्ज़र कने के लिए लिए तो अब्ज़र्बो जब मेने कियाfather तो यहां पर देखें प्लस 8 भी लिखा हुआ है हैll आप देखें प्लसेट सुछ हूआ है प्लस 8 मिन िंस सेि से जो बाला है नीचे बाली साइड की माइनस फाले है भीसे नीचे नहीं लिखा है कहीं माइनस लेकिन आप अपसर्व करेये आपको पता है कि इन्टीजर में जब बो जीरो के एक साइड जो बाला होता है तो मैं पता चला si plus 8 से कि यहां पे जो आ प्लस वाल है, ठीक है, तो यहां पर हो जाएगा, नेगटिव, और, ठीक है, यस B जो वह यहां पर है यहां पर जीरो है यहां पर B है तो 1,2,3,4 मतल कि 4 प्लस वाला 4 तो प्लस4 हो जाएगा B और E को देखते हैं यह कहां पर है यहां पर यहां पर जीरो है तो काउट करें इनको कितने का डिस्टेंस है तो माइनस टैन क्योंकि यह साइड माइनस वालने तो माइनस टैन होगा ठीक है तो यह वो रहा है कि विच पॉइंट मार्क ओन इस नमबर लाइन में कौन सा है देखे सबसे शोटा तो वह होगा जो माइनस में सबसे बढ़ा होगा तेक है आप समझ रहा है क्या वह रहा हूं सबसे शोटा जो माइनस में देखे जैसे यह रहा है तो बहुत सरे शाइड जाते जाते वह लास्ट में शальные सबसे चोटा कहा है तो यहां पर वह ब्लक और decreasing order of value इसने बोला कि decreasing order में मतलब कि सबसे बढ़ा उससे चोटा उससे चोटा ऐसे करके आप इसको लिखिए तो यह भी लिख सकते हैं हम बड़े अराम से ठीक है सबसे बढ़ा जो आपको D मिलेगा उपर ठीक है अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आज आपकी लाइफ क्लास नहीं होगी सायथ कल होगी तो कल आप जोगो अपने डाउट से पूछ सकते हैं ओके थैंक यू एंड है वो नाइस दे